Assalamu alaikum dear students. Today we will start unit number 5 of Focus on Comprehension Summarizing Text. Uh, part number 1 Otzi the Iceman. Summarizing texts. In this unit you will develop your summary writing skill, practice writing a summary. अच्छा जी इस यूनिट के अंदर हम समरी को डेवलप करना सीखेंगे और हम प्रैक्टिस करेंगे समरी लिखने की कि किस तरह से समरी लिखी जाती है। किसी भी यूनिट की, किसी भी लेसन की, किसी भी आर्टिकल आर्टिकल को कैसे समराइज़ किया जाता है। Focus summary writing skills. Below is an extract from the publicity material of the South Tyrol Museum of Archaeology in Italy reproduced with their permission. अच्छा जी, अब नीचे एक एक्सट्रैक्ट दिया गया, एक जो है पैराग्राफ दिया गया है जिसको पढ़कर हम ना समरी लिखने की महारत सीखेंगे। तो नीचे एक एक्सट्रैक्ट दिया गया जिस जो साउथ टायरोल का एक म्यूज़ियम है जिसे इटली ने रिप्रोड्यूस करने की इजाज़त दी है, यानी कि इटली की इजाज़त। म्यूज़ियम ऑफ आर्कियोलॉजी यानी कि आसार कदीमा का म्यूज़ियम जिसमें आसार कदीमा की चीज़ें रखी गई, यानी कि पुरानी यादें, पुराने ज़माने की चीज़ें उसमें रखी गई हैं जो यादगार रहें। <coughs> ओके जी, ओजी the Iceman, इसके फोर पैराग्राफ हम यूनिट के सबसे पहले डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। Over five thousand years ago a man climbed up the icy heights of the Eschenalstal glacier and died. He was found by accident in 1991 with his clothes and equipment mummified and frozen, uh, an archaeological uh, sensation and a unique snapshots of uh, a Copper Age man. For several years, highly specialized research teams examined the mummy and the article uh, and the article found with it. They have been uh, on exhibit since March 1998 at South uh, Tyrol Museum of Archaeology. For the first time in the history of medicine and, uh, and archaeology, anatomical studies can be performed on a glacier mummy clearly dated to the fourth millennium B, with the exception of uh, with the exception of the demand left him uh, left hip region. The body is practically intact thanks to modern procedure, uh, procedures, anatomical uh, peculiarities, peculiarities and uh, pathological uh, alterations have been uh, diagnosed. The result of the studies are presented in the museum with multimedia uh, stations, video and information panels. The Iceman with his equipment and clothing give us un, uh, unprecedented insight Into the everyday life and the general appearance of an inhabitant of the Alps Alps during the Copper Age over 5000 years ago.
अच्छा जी, इन फोर पैराग्राफ की ट्रांसलेशन देख लेते हैं। पाँच हज़ार साल पहले एक शख्स स्केंटनल ग्लेशियर की बर्फीली बुलंदियों पर चढ़ गया और मर गया। वो उन्नीस सौ इक्यानवे में हादसाती तौर पर इसके कपड़ों और सामान शुदा सामान के साथ मिला था। मम्मी शुदा और मुंजमद एक आसार कदीमा का एहसास और तांबे के दौर के आदमी का एक अनोखा तस्वीर। अनोखा तस्वीर मतलब आज के दौर में वैसे ड्रेसिंग नहीं है लोगों की तो वो जो है स्ट्रेंज था लोगों के लिए ना, उसकी जो ड्रेसिंग थी जो उसने पहना हुआ था, जो कपड़े थे, जो इक्विपमेंट थे उसने रखे हुए, यानी कि वो बहुत ज़्यादा पुराने वक्तों का था, पाँच हज़ार साल पाँच हज़ार सौ साल पहले की बात है। तो काफ़ी स्ट्रेंज था रिसर्चर्स के लिए, इसीलिए उसे कॉपर एज मैन कहा गया। अच्छा जी, पैराग्राफ नंबर टू में वो कहते हैं, कई सालों तक इंतहाई माहिर तहकीकी टीमों ने मम्मी और इसके साथ पाए जाने वाले मज़ामीन का जायज़ा लिया। वो मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से आसार कदीमा के जनूबी जनूबी टायरोल म्यूज़ियम में नुमाइश के लिए हैं। तब और आसार कदीमा की तारीख में पहली बार जिस्मानी मुताला एक ग्लेशियर मम्मी पर किया जा सकता है, जो वाज़ेह तौर पर चौथी हज़ार हज़ारी की तारीख की है। नुकसान नुकसानदेह बाएँ कूल्हे के अलावा इलाके को छोड़कर जिस्म अमली तौर पर बरकरार है, यानी कि उसकी जो लेफ़्ट हिप है उस पर चोट लगी थी तो वो जो है बिल्कुल भी मतलब गल सड़ गया वो उससे, बाकी उसका पूरा बॉडी जो है वो बिल्कुल बरकरार है अभी तक के देखी जा सकती है, देखने के काबिल है। जदीद तरीक़ाकार की बदौलत जिस्मानी खसूसियात और पैथोलॉजिकल तब्दीलियों की तशख़ीस हुई है। मुतालियात के नताइज म्यूज़ियम में मल्टीमीडिया स्टेशंस, वीडियोज़ और मालूमाती पैनल्स के साथ पेश किए जाते हैं। यानी कि उस मम्मी को जो है पूरा चेकआउट किया गया और उसको प्रेजेंट किया गया लोगों के सामने कि उसका, उसकी बॉडी कैसी मिली है, उसके क्लॉथ्स कैसे हैं, वो कितने, और ये कैसे पता लगाया गया वो पाँच हज़ार साल पहले का और तांबे के दौर का, ये सारी बातें। अब फोर पैराग्राफ देखते हैं। आइसमैन अपने साजो सामान और लिबास के साथ हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी और पाँच हज़ार साल कबल तांबे के दौर में अल्प्स के एक बाशिंदे की अमूमी शक्ल के बारे में बेमिसाल बसीरत फ़राहम करता है। यानी कि उसको देखकर हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाँच हज़ार साल पहले कैसे लोग थे, क्या पहनते थे, लिबास, अब उनका लिबास कैसा था और वो अगर कहीं रिसर्च के लिए जाते तो अपने साथ क्या क्या इक्विपमेंट्स रखते थे। अब फिफ्थ पैराग्राफ में हम पढ़ते हैं कि उसके, उसका मतलब क्या क्या फाइंड आउट हुआ, उसने जो जो पहना हुआ था, उसकी ड्रेसिंग कैसी थी।
The clothing is composed of a cap, hide coat, grass cloak, Leggings, belt, loincloth and a pair of shoes. It is remarkable that no woven material were used, only tanned leather and a grass cloak. Uh, the stitching threads were made mainly of animal uh, sinews and only in part of plants. Above all, grasses and uh, to a lesser extent bast.
अच्छा जी, अब ये देखते हैं कि उसका लिबास किन किन चीज़ों पर मुश्तमिल था। लिबास एक टोपी कोट पहना हुआ था उसने, घास की चादर ओढ़ ओढ़ रखी थी और अपनी टांगों पर और बेल्ट बांधा हुआ था, लंगोट पहना हुआ था, जूते का एक जोड़ा पर मुश्तमिल ये सारा उसके लिबास में चीज़ें थी। ये काबिल ज़िक्र है कि कोई बने हुए मवाद का इस्तेमाल नहीं किया गया, यानी कि कोई प्रिपेयर्ड चीज़ उसने नहीं पहनी हुई थी, सिर्फ टेंट शुदा चमड़े और घास की चादर, यानी कि चमड़े और घास का इस्तेमाल था। सिलाई करने वाले धागे बुनियादी तौर पर जानवरों के सीनों से बने थे, यानी कि जो धागे थे वो वो भी जानवरों की खाल से बने हुए थे, जिनसे उसके लिबास को सिला हुआ था। और सिर्फ पौधों के कुछ हिस्से में सबसे बढ़कर घास और कुछ हद तक बीस्ट, यानी कि घास वगैरह ही थी, उस घास से बना हुआ था उसका ज़्यादातर लिबास। अच्छा जी, फिफ्थ में पढ़ा कि क्या क्या चीज़ें जो हमें ना तलाश हुई, क्या क्या चीज़ों की तलाश हुई उसके ड्रेस से जो जो उसने पहना हुआ था। अब हम सिक्स और सेवन डिस्कस करते हैं paragraph.
The Iceman was fully and efficiently equipped for his last uh, trip into the high mountains. Uh, this enabled him to uh, look after himself for a long time while he was away from home. He was also in a position to repair or replace by himself any piece of equipment which got damaged. In particular, the a model representation of the Iceman is in full gear. Uh, rationality and functionality of his equipment are worth emphasizing. Uh, the Iceman is uh, preserved in his own especially designed cold storage uh, chamber. The block consists of identical cold chambers, independent refrigeration system. The mummy is kept in on them at a temperature of 6 degrees Celsius and relative air humidity of 98%. Examination room and a contamination room uh, precede the chamois visitors can view the mummy through a small window. A useful way to start summarizing a passage in sentence of each paragraph. This will uh, usually but not always be the first sentence.
अच्छा जी, लास्ट पैराग्राफ्स में वो कहते हैं आइसमैन ऊंचे पहाड़ों में अपने आखिरी सफ़र के लिए पूरी तरह और मौसर तरीके से खड़ा था। इससे वो घर से दूर रहते हुए काफ़ी देर तक अपनी देखभाल कर सके।
वो इस पोजीशन में भी था कि ख़राब होने वाले किसी भी साजो सामान की मरम्मत या इसे ख़ुद से तब्दील कर सके। ख़ास तौर पर आइसमैन की मुकम्मल गैर माकूलियत और मुकम्मल गैर माकूलियत और इसके साजो सामान की फ़आलियत में मॉडल की नुमाइंदगी पुरज़ोर देने के काबिल है। आइसमैन को अपने ख़ास तौर पर डिज़ाइन करदा कोल्ड स्टोरेज चैम्बर में महफूज किया गया है। ये ब्लाक आज़ाद रेफ्रिजरेटर सिस्टम के साथ दो एक जैसे कोल्ड चैम्बर्स पर मुश्तमिल है। मम्मी को इनमें से एक में रखा जाता है। दर्जा हरारत छः डिग्री सेंटीग्रेड और हवा में नमी का तनासुब अठानवे फ़ीसद। इम्तिहानी कमरा और चमी से पहले एक सफाई का कमरा है जहाँ ज़ायरीन छोटी खिड़की से मम्मी को देख सकते हैं। किसी हवाले का खुलासा शुरू करने का आसान तरीका हर ग्राफ का जुमला है। यह आमतौर पर हमेशा नहीं पहला जुमला होगा। अच्छा जी, ये जो हमने सिक्स सेवन पैराग्राफ पढ़ा है इसमें हमें ये पता चला कि ममीज़ को कहाँ रखा जाता है और क्यों रखा जाता है और पूरा जो लैब है या चैम्बर है उसके बारे में लिखा गया है। और आइसमैन जो है ना वो एक बुलंद चोटी से गिरता है, ये भी चीज़ हमें यहाँ पर पता चल जाती है कि वो बुलंद चोटी पर खड़ा होता है और वो वहाँ से मतलब गिर कर मर जाता है। सो वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर था ये बहुत ज़्यादा। होप सो आपको ये लेसन अच्छे से समझ आया होगा। अब इसमें हमने बेसिकली पढ़ा समराइजिंग टेक्स्ट, यानी कि टेक्स्ट को समराइज़ करना। तो अब इस पूरे यूनिट को जो है ना समराइज़ करना, इसकी समरी आगे दी हुई है मैंने और आप वहाँ से इसकी समरी प्रिपेयर कर लीजिएगा। क्वेश्चन आंसर्स हैं इसके और इसकी एक्सरसाइज सॉल्व जो है वो भी की हुई दी हुई है और वर्ड्स मीनिंग भी आपके पास इसके दिए हुए हैं, आप यहाँ से कर लीजिएगा। अच्छा जी, इस लेसन की जो समरी है यहाँ पर तो एक्टिविटी में मतलब उसके बारे में कुछ सेवन सेंटेंसेस लिखे हुए हैं और कुछ एक्टिविटी जो पहली उसमें एसेंशियल इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है फाइव सेंटेंसेस पे और सेकंड में फाइव पॉइंट टू एक्टिविटी उसमें सेवन सेंटेंसेस हैं जो कि कम्प्लेक्स सेंटेंसेस हैं, यानी कि उसमें भी समरी काफ़ी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। और अगर आपको इजी समरी चाहिए तो वो इसके लिंक में मैंने दी हुई है, आप वहाँ से कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।